गुड मॉर्निंग इस्टुडेंट्स, गुड मॉर्निंग फ्रेंट्स, वेलकम तु दि इंग्लिश क्लासेश, ये खलास नाइन्थ के इंग्लिश के विहाइब टेक्ष्ट बुक का पोईट्री का फर्स्ट पोयम है, इसका अज हम लोग सेंटरल आइडिया करेंगे, ये ये इस वीडियो को आप शुरू से अंत ध्यान से सुने और देखें, तो आपको तुरंत ये सेंटरल आइडिया लड़न हो जाएगा, तो आए बिना देर के हम इसे स्टार्ट करते हैं, इस सेंटरल आइडिया आइडिया आप दी पोयम, दी रोड नाट टेकें, कंपोजड बा इन एलो उड, दी पोयट फाउंड हिमसेल्फ इन डिलेमा, यानि रावर्ट फास्त द्वारा रचित देरोड नाट एक इन कविता का केंदरी भाव है, कि एक सुबह, एक पीत बन में, कभी ने श्वयम को एक दुविधा में पाया, as he had a road divided in two in front of him, जब उसने अपने सामने सड़क को दो दिशाओं में बटा पाया, at length he chose the road that was less worked on and it made all the difference, अंत में उसने उस सड़क को चुना, जिस पर कम लोग चले थे और इसी से सारा अंतर हो गया, we find ourself in such dilemma in life several times, यानि हम कई बार जीवन में श्वयम को ऐसी दुविधा में पाते हैं, we have to take a decision which we should take wisely, और हमें एक निड़ा लेना होता है, जिसे हमें बुद्धिमानी से लेना चाहिए, I hope ये वीडियो आपको पसंद आयोगी, यदि पसंद आयोगी तो आपने फ्रेंसर्गल में अपने क्लास्मेंट के साथ ही से जरूर शेयर कीजिएगा, thank you, thanks for watching.